फर्स्ट वर्ड है आफ्टरमैथ। आफ्टरमैथ का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है किसी घटना के बाद परिणाम मिलना, तो वो होता है आफ्टरमैथ। और इन चार ऑप्शन में से इनका सिनोनम कौन सा है, इसका राइट आंसर कौन सा है आफ्टरमैथ का? तो वो है कॉन्सेक्वेंस। इसका राइट आंसर है सी। कॉन्सेक्वेंस मीन्स भी होता है किसी घटना के बाद परिणाम मिलना, तो ये आफ्टरमैथ का सिनोनम है। और जो बाकी तीन ऑप्शन है इनका मीनिंग भी जान लेते हैं। फर्स्ट है डिवास्टेशन। डिवास्टेशन मीन्स क्या होता है? इसका मतलब होता है तबाही। ओके, और पोस्टेरिटी मीन्स क्या होता है? पोस्टेरिटी मीन्स होता है भावी पीढ़ी या फिर वंश। ओके, डिसहारमोनी मीन्स होता है बेसुरापन या फिर लय भंग। ओके, और जो ये डिवास्टेशन है ये वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये पीछे एग्जाम में आ चुका है SSC के। ओके, तो ये भी ध्यान रखना आप। और आफ्टरमैथ का जो सिनोनम है वो है कॉन्सेक्वेंस, यही इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एमिकेबल। एमिकेबल का क्या मतलब होता है? एमिकेबल मीन्स होता है मिलनसार। एमिकेबल मीन्स होता है मिलनसार। और इन चार ऑप्शन में से इसका सिनोनम कौन सा है? तो वो है फ्रेंडली। इसका राइट आंसर है बी, फ्रेंडली। फ्रेंडली मीन्स भी होता है मिलनसार। और जो बाकी तीन ऑप्शन है इनके मीनिंग देखो। पॉइजनस का मतलब होता है जहरीला, हर्टेनिंग का मतलब होता है दिल को छू जाने वाला, सेटिस्फाइंग मीन्स होता है संतुष्टि। ओके, ये तीन भी ध्यान रखना आप। और एमिकेबल का जो सिनोनम है वो है फ्रेंडली। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एटीन्यूएट। एटीन्यूएट का मतलब क्या होता है? एटीन्यूएट मीन्स होता है कम प्रभावशाली बनना या फिर कमजोर करना, ये इसका मतलब होता है। और इन चार ऑप्शन में से इसका सिनोनम कौन सा है? तो वो है वीकन। इसका राइट आंसर है डी। वीकन मीन्स भी होता है कमजोर करना, कमजोर बनना। ओके, और जो ये बाकी तीन ऑप्शन है इनके मीनिंग देखो। क्लेवर मीन्स होता है चतुर, रिकमेंड मीन्स होता है किसी को सलाह देना, किसी को विशेष काम करने के लिए सलाह देना, वो होता है रिकमेंड। और हार्वेस्ट का मतलब होता है फसल या फिर पैदावार बोल सकते हैं आप। ओके, चलिए नेक्स्ट। और एटीन्यूएट का जो सिनोनम है वो है वीकन, ये इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आर्केक। आर्केक का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पुराना या फिर प्राचीन। और इसका जो सिनोनम है वो क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है सी, प्रिमिटिव। प्रिमिटिव मीन्स भी होता है प्राचीन या फिर पुराना। और जो ये बाकी तीन ऑप्शन है इनका मीनिंग देखो।
मॉडर्न का मतलब होता है आधुनिक या नया बोल सकते हैं आप, तो मॉडर्न का मतलब होता है आधुनिक। डिसेंट का मतलब होता है शालीन, सभ्य बोल सकते हैं, उचित बोल सकते हैं। और क्लमजी का मतलब होता है भद्दा या फिर अगली बोल सकते हैं, अगली मीन्स भी भद्दा होता है, तो क्लमजी का मतलब ये होता है। और आर्केक का जो सिनोनम है वो क्या है, वो है प्रीमिटिव, यही इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है बलाजी। बलाजी मीन्स क्या होता है? बलाजी मीन्स होता है उदासीन। और इन चार ऑप्शन में से इसका सिनोनम कौन सा है, तो वो है इनडिफरेंट। इसका राइट आंसर है सी, इनडिफरेंट। इनडिफरेंट मीन्स भी होता है उदासीन और यही इसका सिनोनम है। और जो बाकी तीन ऑप्शन है इनके मीनिंग देखो। ब्लैंक का मतलब होता है खाली, ब्यूटीफुल का मतलब होता है सुंदर, क्रेडिबल का मतलब होता है जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय, तो वो होता है क्रेडिबल, जिस पर विश्वास किया जा सके। ओके, तो ब्लाजे का जो सिनोनम है वो क्या है, वो है इनडिफरेंट मतलब उदासीन। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट, नेक्स्ट है इंडोस। इंडोस मीन्स क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है समर्थन देना या फिर हेल्प करना बोल सकते हैं, सपोर्ट करना बोल सकते हैं। ओके, और इन चार ऑप्शन में से इसका सिनोनम कौन सा है, वो है एग्री। इसका राइट आंसर है ए, एग्री। ओके, एंडोस का जो सिनोनम है वो है एग्री। और जो बाकी तीन ऑप्शन है इनके मीनिंग देखो। एक्सेप्ट का मतलब क्या होता है, एक्सेप्ट का मतलब होता है के सिवा या फिर को छोड़कर, इसके सिवा, मतलब शामिल ना करना, तो वो होता है एक्सेप्ट। और कंडेम का मतलब क्या होता है, कंडेम का मतलब होता है निंदा करना या फिर किसी को अपराधी ठहराना, तो वो होता है कंडेम। और एक्सीड का मतलब क्या होता है, एक्सीड का मतलब होता है मात्रा से अधिक हो जाना या फिर बहुत ज़्यादा, तो एक्सीड का ये मतलब होता है बहुत ज़्यादा। तो ये तीन भी ध्यान रखना आप। और इंडोस का जो सिनोनम है वो है एग्री। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट, नेक्स्ट है वर्चुअस। वर्चुअस का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है शिष्टाचार या फिर गुणवान बोल सकते हैं आप, जिसका शालीन व्यवहार हो तो वो होता है वर्चुअस। और इन चार ऑप्शन में से इसका सिमिलर वर्ड कौन सा है, तो वो है कर्टियस। इसका मतलब है कर्टियस। कर्टियस मीन्स भी होता है गुणवान। ओके, और इन तीनों जो तीनों ऑप्शन और है इनकी मीनिंग देखो। स्लेप्ट का मतलब होता है सो गया, हेल्पफुल का मतलब होता है मददगार, इंटेलिजेंट का मतलब होता है बुद्धिमान। तो ये तीन भी ध्यान रखना आप। और वर्चुअस का जो सिनोनम है वो है कर्टियस। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एसिड्यूसली। एसिड्यूसली मीन्स क्या होता है? इसका मतलब होता है परिश्रम से। इसका मीनिंग होता है परिश्रम से। और इन चार ऑप्शन में से इसका सिनोनम कौन सा है? तो वो है परसिस्टेंटली। इसका राइट आंसर है ए, परसिस्टेंटली। इसका मतलब होता है परिश्रम से। और जो ये बाकी तीन ऑप्शन है इनके मीनिंग देखो। हेस्टली, हेस्टली मीन्स होता है जल्दी जल्दी, मतलब जल्दी जल्दी किसी काम को करना होता है तो वो होता है हेस्टली। और फीबली का मतलब क्या होता है? फीबली का मतलब होता है निर्बलता से या फिर वीक, कमजोर। ओके, फीबली का ये मतलब होता है। और डेलिबरेटली का मतलब क्या होता है? डेलिबरेटली का मतलब होता है जानबूझकर। ओके, तो ये तीन भी ध्यान रखना आप। और एसिड्यूसली का जो सिनोनम है वो है परसिस्टेंटली। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आर्डोर। आर्डोर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है प्रेम भावना या फिर अत्यंत प्रशंसा, तो very strong feeling of love. Okay, excitement भी बोल सकते हैं आप। और इन चार ऑप्शन में से इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? तो वो है ए, एंथुजियाज्म। एंथुजियाज्म ये इसका मतलब होता है। इसका मतलब ये होता है उत्साह। तो इसका जो सिनोनम है वो है एंथुजियाज्म। और जो इन तीन ऑप-, तीन ऑप्शन और है इनका मीनिंग भी देखो। कंडीडनेस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है सत्यता। फेयरनेस का मतलब होता है क्लियरली बोल सकते हैं आप। डिसिप्लिन का मतलब होता है अनुशासन। ओके फ्रेंड्स, तो ये तीन भी ध्यान रखना। और आर्डोर का जो सिनोनम है वो है एंथुजियाज्म। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है बनेवलेंट। बनेवलेंट मीन्स क्या होता है? इसका मतलब होता है परोपकारी। बनेवलेंट मीन्स होता है परोपकारी। और इन चार ऑप्शन में से इसका राइट आंसर कौन सा है? तो वो है जेनरस। इसका राइट आंसर है बी, जेनरस मतलब परोपकारी। और जो ये बाकी तीन ऑप्शन है इनका मतलब देखो। काउड, काउड का मतलब क्या होता है? काउड का मतलब होता है कायर। काउड का मतलब होता है कायर। और ब्रेव का मतलब होता है बहादुर। काइंड का मतलब होता है दयालु। तो ये तीन भी ध्यान रखना आप। और बनेवलेंट का जो सिनोनम है वो है जेनरस मतलब परोपकारी। ओके, तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको जितने भी वोकेबलरी वर्ड्स करवाए हैं, अगर आपको अच्छे लगे हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना। और मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.